हाई फ्रेंज आज का हमारा टॉपिक है रिवर्सिंग जर्नल एंड ऑप्शनल वाउचर लास्ट वीडियो में हमने बजट को डिसकस किया था तो आज हम देखते हैं जो हमारा नेक्स फीचर है अप्शनल वाउचर आप इस ओप्शन को यस कर देंगे यह आपका बजट सेनरियो मेनजमेंट में ही है जब आप इस ओप्शन को यस करते हैं तो देखते हैं हमारे पास कौन-कौन से वाउचर इनेबल हो जाते हैं तो आपने क्या करना है यूज रिवर्सिंग जर्नल एंड वाउचर को यस कर देने दैन एक्सेप्ट करने चलिए अव देखते हैं अगैंटिजंग पर आते हैं तो हमें यहाँ पे कौन-कौन से वाउचर मिल रहे हैं एक यहाँ पे एनेबल हुआ है रिवर्सिंग जर्नल और एक अडनिग करते हैं चलिए देखते सबसे पहले हम Memorandum Voucher की बात करती है Memorandum Voucher होता है Memos Voucher Control F10 क्योंकि F10 के नीचे डबल लाइन से इसलिए इसको Control के साथ हम यूज करेंगी Memorandum Voucher होता है कोई भी Memory के लिए अगर आपको कोई एंट्री करनी है माल लिजे आपने अपने Office Boy को 500 रुपीज दे रखे हैं कुछ भी Stationary का समाल लाने के लिए बट आप शूर नहीं है कि वो समान 500 काएगा उससे कम काएगा या उससे ज़्यादा काएगा तो आप जिस Memory के लिए रखना चाहते हैं कि आपने Office Boy को 500 रुपीज पे कर रखे हैं किस लिए? Stationary के लिए तो आप as a Memory उसको एंटर कर सकते हैं आप normal उसको पेमेंट में एंट्री नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपने अभी actual में जितना amount का वो आना है Stationary का समान आना है उतना आपने पेमेंट नहीं किया आपने just memory के लिए रखना है जिसका किसी भी account पे कोई impact नहीं पड़ेगा तो अगर आपको कर ऐसे memory के लिए एंट्री करनी है तो उसके लिए हम यहाँ पे memos voucher open करते control F 10 memorandum voucher तो चलिए हम एंट्री करते हैं माली जी मैं first chapter में यह एंट्री कर रही हूँ यहाँ पे हमें एक ledger create करते है अट्री का अंटर इंडाइक एक्सपेंसिस इसको एक्सेप्ट करते हूँ यहाँ मैंने 500 लिखा stationary to cash मैंने first chapter को stationary के लिए 500 रुपीज पे किया है तो वो मैंने as a memory रखना है मैं यहाँ पे accept कर देती हूँ अब आप चेक करेंगे तो देखिए डिस्प्ले पे आएंगे यहाँ पे आपको exception reports में memorandum vouchers के अंदर जितने भी entries आपने memories में रखी हूँगी वो सारी आपको यहाँ पे show हो जाएंगी देखिए यहाँ पे इसका आप देखेंगे कि font भी अलग आ रहा है लैजर पे जाएंगे यहाँ पे हम stationary का लैजर उपन करते हैं तो देखिए stationary के लैजर में कुछ भी amount नहीं आ रहा इट मींज कि stationary के account पे कोई impact नहीं पड़ रहा उस entry का जो आपने as a memory रखी है बाद में जब आपको पता चल गया कि जो stationary का समान था वो 300 रुपीज का आया और आपने उसकी real entry करनी है और memory से उसको हटाना है तो आप क्या करेंगे यहाँ पे आपको exception reports पे आने आप अपनी वही memorandum workjust वाली entry को open करेंगे यहाँ पे same वही entry आपने open कर देनी है और यहाँ पे memorandum की जगा F5 प्रेस कर देने यहाँ आपकी entry F5 में हो जाएगी 300 payment होई है तो 300 की आप entry करके इसको accept अब देखिए यहाँ से memorandum में जो entry थी वो यहाँ से हट चुकी है और जो आपकी entry stationary की थी वो यहाँ पे show हो जाए यहाँ आपको stationary के ledger open कर दे देखिए 300 हमारा as a payment stationary के ledger में show होने लग गया तो ऐसे करके हम memory के लिए entry को रख सकते हैं और उसके बाद जब हमें उसको normal में लाना हो तो हम जो जिस voucher में entry होगी उस voucher में normally entry को ला सकते हैं और वो उसी के account में फिर impact भी आपको दिखा देगा तो यह साही चीज़े जो होती हैं यह हमारे पास option आता है यह reversing journal का जब हम use करते हैं तो चलिए एक और हम देख लेते हैं यहाँ पर memorandum के लावा कौन सा voucher होता है और हमारे पास यहाँ पर है reversing journal अब reversing journal voucher का क्या use है reversing journal जो voucher है वो एक scenario को create करने के लिए बनाया जाता है कि हमें कोई scenario बनाने आप मान सकते हैं कि वो एक fake scenario भी हो सकता है यह आपको किसी particular date के लिए वो scenario बनाने बनाने इसमें अब हमारे पास जो इसमें maximum interest हो रखे हैं इस हमारी 31st May तब की entries हमने की हुई है तो हमारा जो profit आ रहा है वो हमारा यह आ रहा है net profit अब मैं चाहती हूँ कि जब मैं 31st May को 1st April to 31st May जब मैं अपना चेक करूँ profit तो मेरा profit ही इस amount से 5000 रुपिस कम आना चाहिए मैं profit कम शो करवाना चाहती हूँ अब अगर आपको profit कम शो करवाना है तो इट मींस कि आपको अपने expenses बढ़ा रहे पड़ेंगे क्योंकि माली जी मेरे को अपनी report किसी को भेजनी है और मैं चाहती हूँ कि मेरे को profit कम दिखा के शो करना है 5000 रुपिस यहाँ पर ज़्यादा शो हो रहे है तो मेरे owner ने बोला कि यह profit को कम शो करवा दो एक particular date पर अब आप देखे कोई भी profit आपको कम करवाना है इट मींस आपको expense दिखाना पड़ेगा बट वो expense आपका real तो हुआ नहीं है आपको as a fake ही उसको करना पड़ेगा scenario ही बनाना पड़ेगा उसका तो इसलिए हम क्या करते है scenario manager यूज़ करते है reversing general voucher का यूज़ करते है देखे अब हमने यहाँ पर example लिया net profit हमारे पास यह आ रहे है और मेरे को जो 31st May तक का net profit देखने है वो 5000 रुपीज इससे कम देखने है अब 5000 रुपीज को कम दिखाने के लिए हमें कोई expense डालना पड़ेगा क्योंकि हमें profit को कम करवाने है अगर मुझे profit increase करवाना होता तो मैं अपनी incomes को increase कर देती तो मेरा profit भी increase हो जाता अभी मेरे को profit को कम करवाने तो इसलिए मेरे को expense को increase करना पड़ेगा अपना expense दिखाना पड़ेगा तो चलिए आप कैसे करेंगे ये entry को देखिए आप आएंगे reverse in general voucher पे आप यहां पे आप सबसे पहले तो date देंगे कि आपको कौन सी date के लिए इस scenario को बनाना है तो माली जे मैंने का मेरे को 31st May के लिए बनाना है तो मैंने यहां पे 31st May दे लिया यहां पे मेरे लेजर ले ले लेती हूँ salary का salary expense दिखा लेती हूँ कोई साभी expense आप दिखा सकते हैं कोई problem नहीं है आप कोई भी expense को show करवा सकते हैं salary ले लिया और यहां पे 5000 amount लिया salary 2 अब मैंने salary कैसे pay की माली जे मैंने खा मैंने bank से pay करी तो मैंने यहां पे 2 bank ले लिया applicable up to अब वो यह आपको दिखा रहा है जिस date पे आप entry करते हो उसी date पे वो आपको applicable भी करता है कि यह जो आप scenario बना रहे हो यह 31st May तक के लिए ही valid है इसके बाद आप देखोगे तो यह valid नहीं है मतलब यह scenario सिर्व 31st May तक के लिए बन रहे है तो आप यहां पे इस date का ध्यान रखेंगे जिस date पे transaction हो रहे है उसी date तक के लिए यह scenario आप create करते हैं आप इसको अब हम देखते हैं आपने क्या करने है accounts info पे आने अब इस हमने reversing journal में entry की है आपने उसके बाद scenario create करने है scenarios पे आने create करने है यहाँ पे scenario को कोई भी नाम दे सकने ABC कुछ भी नाम दे दिजिए include इसमें क्या scenario में क्या include करने है reversing journal में हमने entry की है अब हम यहाँ पे चेक करते है profit and loss alt F1 यहाँ पे देखेंगे आप कि अभी हमारा profit उतना ही शोर है जितना की profit हमारा आ रहा था और हमारे पास यहाँ पे date first capital to 31st meter open भी है तो अब आपने यहाँ क्या करने है alt C present और यहाँ पे आपने 2 कौन से date तक का देखने 31st 5 तक का तो यहाँ पे आपने 2 में वो date डाव देनी है और type of value to show में अपने scenario का नाम लेना है जैसे हम budget का नाम ले रहे थे पहले अब आपने scenario का नाम लेने है यह देखे अब आप यहाँ पे देख रहे है actuals जैसे हमने budget चेक किया था actual हमारा क्या आ रहे है जितना हमारा real में था और जो हमारा ABC scenario में ने बनाया उसमें देखे यहाँ पे 5000 रुपीज मेरा add हो के आ रहे है और यहाँ पे salary का amount 39,000 आ रहे है और यहाँ पे salary का amount 44,000 आ रहे है तो it means कि मैंने क्या कि अपने expense को increase करके अपने profit को कम दिखा दिया देखे 5,000 रुपीज मेरा यहाँ पे कम आ रहे है तो यह सिरफ 31 में तक के लिए applicable होगा अगर आप यहाँ पे देखते हैं accounts books पे ledger open करेंगे salary का तो यहाँ salary के ledger में 5000 का कोई amount है यह देखिए मतलब 5000 वली entry का salary के account पे कोई effect बड़ा ही नहीं है क्यों नहीं बड़ा क्योंकि यह तो हमने as a optional entry की है as a scenario create किया वो भी fake scenario था तो हमने क्या किया इसमें reversing general का use करते हुए आपने एक scenario बनाया किसी particular date पे तो आप इसमें अपने profit को कम दिखाईए जादा दिखाईए बस आपको उसके according एंट्री पास करने होती है और scenario create करना होता है तो I think आपको यह समझ आगे होएगा जो भी doubts हैं प्लीज पूछे Thank you so much for watching this video